मैं सऊदी अरब में अरबी के घर कपड़े धोने जाती थी। अरबी दस हज़ार रियाल तनख्वाह देता था, इसीलिए अरबी के छोटे मोटे काम मैं फ्री में कर देती थी। लेकिन एक रात कहने लगा, आज तबीयत ठीक नहीं, तुम कहाँ यहाँ रुक सकती हो। मैं सोचने लगी, मगर उस रात मेरे होश उड़ गए। जब अरबी, मैं अपने पति के साथ सऊदी अरब में रहती थी। हम दोनों ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे। पति फैक्ट्री में नौकरी करता था, मगर ज़्यादा पढ़ा लिखा न होने की वजह से तनख्वाह थोड़ी कम थी। घर का गुजारा बहुत ही मुश्किल से चलता था और हम शुक्र अदा करके जो मिलता खा पी लेते थे और सो जाते थे। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरने लगे, पैसों की बहुत कमी होती चली गई। मैंने उधर कुछ औरतों से मशवरा किया तो एक औरत ने घर बताया कि एक अरबी के घर अगर नौकरी की ज़रूरत है तो काम भी ज़्यादा नहीं होगा, बस कपड़े धुलाई करने होंगे, क्योंकि अरबी के घर में और भी नौकरानी काम करती है, बस सिर्फ कपड़े धोने वालों की ज़रूरत है। मेरे लिए काम बहुत आसान था, लेकिन अरबी का सुनकर मुझे थोड़ा डर भी लग रहा था। मेरे चेहरे पे परेशानी के असर देखते हुए वो कहने लगी, घबराओ मत, अरबी अंधा है, वो बेचारा तो बस सारा दिन एक सोफे पे बैठा रहता है। उसकी बीवी कुछ दिन पहले ही मर गई थी, वो तो अब उसकी उम्र भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है। दूसरा, अब उस उम्र में कौन सी शादी करेगा, आगे तुम्हारी मर्जी। अगले दिन उस पड़ोसन के बाद मैं दोबारा गई और उसे भी अरबी के घर चलने को कहा। वो अरबी तो बहुत अच्छा इंसान था, उसने मेरी तनख्वाह भी अच्छी रखी थी। जब मैंने अपने पति को इस नौकरी के बारे में बताया तो वो बेहद खुश हुआ। कहने लगा, अगर हम मिलकर दोनों मेहनत करेंगे तो घर के खर्च अलावा कुछ पैसे भी जमा हो जाएंगे। मैं भी दिन भर फ्री हुई रहती थी, इसीलिए घर के सारे काम सुबह ही निपटा कर मैं उस अरबी के घर चली जाती थी। उसे भी एक छोटी सी बेटी थी, यही कोई आठ या दस साल की होगी। घर की बाकी नौकरानी थोड़ा बहुत इस पर ध्यान देती थी। वैसे भीड़ पाई औलाद को कौन गले से लगाता है। मैंने अरबी की हालत देखते हुए उसके घर की सारी जिम्मेदारियां उठा ली। मैं सुबह बारह बजे से लेकर शाम आठ बजे तक उस घर में रहती थी। मुझे हैरत होती थी कि अरबी किस कदर नरम दिल इंसान था, नौकर के साथ बहुत प्यार से पेश आता था। मगर घर की नौकरानी मुझसे जलने लगी थी, क्योंकि अरबी भी मेरा बहुत ख्याल रखता था। क्योंकि मैं उस घर में नई थी। अगर जरा सी भी गलती हो जाती तो वो नौकरानियाँ फ़ौरन अरबी के कान में जाकर बात को टाल देती, मगर अरबी भी उनको खामोश करवा देता। मैंने ये बात महसूस की थी कि अरबी अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करता है, लेकिन बीवी का साथ छूट जाने की वजह से अंदर से वो टूट चुका था। अरबी के साथ एक नौकर भी था जिसके साथ हमेशा रहता था, वही उसे ऑफिस लेकर जाता था, वापस लाता था, सब काम के लिए उसी को जिम्मे था। अरबी जब भी अपने काम से घर वापस आता तो सबसे पहले अपनी बेटी के कमरे में जाता।
मैं उसकी बेटी के साथ भी बिज़ी होती थी, इसीलिए पहले वो दरवाजे पे दस्तक देता, मैं फ़ौरन से ठीक होकर बैठ जाती, फिर वो दरवाज़ा खोलता, फिर अपनी बेटी को प्यार करता, मुझे भी पूछता कि बच्ची ने तंग तो नहीं किया, उसने खाया पिया तो ठीक से है ना। अब भी अपनी बेटी पे जान छिड़कता था। वो अरबी पूरे दिन का रूटीन मुझसे पूछता था, मैं भी अरबी को सारे दिन की रूटीन बता दिया करती थी। एक दिन रात को जब मैं घर आने लगी तो वो कहने लगा, एक मिनट रुको। फिर उसने अपनी जेब से पर्स निकाला और मुझे दस हज़ार रियाल पकड़ा दिया। यह कहकर मैं हैरान रह गई क्योंकि इसने मेरी तनख्वाह बहुत अच्छी रखी थी और ये दस हज़ार रियाल कम पैसे नहीं होते। मैंने एक नज़र अरबी की तरफ देखा, मेरी आंखों में हैरानी थी। कहने लगा, ये रख लो, तुम्हारे काम आएंगे। मैंने कहा, नहीं, आपने जो तनख्वाह तय की है वो भी काफ़ी है। मेरी बात सुनकर वो हल्का सा मुस्कुराया, कहने लगा, मैं अपनी खुशी से दे रहा हूँ, ये रख लो। मैंने वो पैसे पकड़े और अपने पर्स में रख लिए। मैं फिर जाने लगी। जैसे ही मैं दरवाजे पे पहुंची तो वो मुझे कहने लगा, बात सुनो। मैंने कहा, जी कहिए। वो कहने लगा, इस बात का जिक्र दूसरी नौकरानी से मत करना और किसी को मत बताना कि मैंने तुम्हें दस हज़ार रियाल दिए हैं। कुछ देर तो उसकी बात सुनकर मैं सोच में पड़ गई। फिर मैंने हाँ में सिर हिला दिया और वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे में चला गया। न जाने क्यों उस रात में बड़ी बेचैनी हो रही थी। एक तो अरबी का मुझे दस हज़ार रियाल देना और दूसरा नौकरानियों से छुपाने को कहना, ये दोनों बातें ही मेरे दिमाग को उलझन में डाल रही थी। फिर मैंने कहा, शायद अरबी भी समझता होगा कि दूसरे नौकर अपना काम खुश होकर नहीं करते और मेरी मेहनत और मेरी नीयत को देखते हुए अरबी ने मुझे दस हज़ार रियाल दिए होंगे। लेकिन कुछ दिन बाद मेरी हैरत की इम्तहान न रही। जब कुछ दिन बाद फिर अरबी ने दस हज़ार रियाल के नोट निकालकर मेरी तरफ बढ़ा दिए। जब दूसरी बार अरबी ने मुझे रियाल दिए थे, उस बाद मेरे दिल में शक और भी ज़्यादा आने लगा था। अरबी मेरे साथ इतनी मेहरबानी क्यों कर रहा था। मैंने वो रियाल उस अरबी को वापस पकड़ा दिए। मैंने कहा, मुझे ये नहीं चाहिए, आप क्यों मुझे रोज़ रोज़ इतने पैसे दे रहे हैं। मैंने फटाफट से अपनी चादर को ठीक किया, लेकिन वो कहने लगा कि आप मेरी बेटी का बहुत ख्याल रखती हैं, इसीलिए मैं आपसे पैसे दे रहा हूँ। मैंने कहा, नहीं, ये तो मेरी रूटीन है और उसके पैसे मैं आपसे लेती हूँ। बहरहाल मैंने उस दिन उस शख्स से कोई पैसे नहीं लिए और वापस अपने घर आ गई। लेकिन अगले ही रोज़ जब मैं उसके घर गई तो मैंने देखा वो अरबी आज दफ्तर नहीं गया था, बल्कि घर पे ही था और अपनी बेटी के पास बैठा था। जब मैं आई तो मुझसे कहने लगा, कितनी देर आई हो, आपको पता है मेरी बेटी को बुखार चढ़ा हुआ है। इसके चेहरे पे फिक्रमंदी थी और थोड़ा लहजा भी सख्त था। मैंने घबराकर जब घड़ी की तरफ देखा तो पूरे बारह बज रहे थे और उसी वक्त आई थी। मैंने कहा, मैं तो अपने वक्त पे आई हूँ। फिर वो मुझसे कहने लगा, किसी चीज़ के लिए आपको पैसे दे रहा हूँ कि आप मेरी बेटी का ख्याल ज़्यादा रखें। देखें सुबह से इसको बुखार है, इसको तो माँ भी नहीं है जो इसकी परवाह करे, इसीलिए मैंने आपको हमेशा के लिए नौकरी पे रखा है ताकि काम के साथ साथ मेरी बेटी के अच्छे से देखभाल हो सके, वरना नौकरानी तो मुझे और भी बहुत मिल जाएंगी। आपको इसीलिए नहीं रखा कि आप बारह बजे बजे तक आए और मेरी बेटी बुखार में जलती रहे। मैंने फटाफट से उस अरबी की बेटी को लेकर अपने पास बिठा लिया और थोड़ी देर बाद ड्राइवर डॉक्टर को घर पे लेके आ गया। मैं समझ गई कि अरबी के पास बहुत पैसे हैं जो अरबी ने डॉक्टर को घर बुलाया है। डॉक्टर के जाने के बाद मैंने बच्ची को दवाई पिलाई और उसके पास बिस्तर पे लेट गई, क्योंकि मुझे अरबी ने कहा था जब तक बच्ची ठीक न हो जाए आप घर में न जाए। मैं सारे काम छोड़कर इस बच्ची पर ध्यान देने लगी। पूरा दिन बच्ची को संभालने संभालने में मैं घन चक्कर से बन गई थी। कभी उसे दवाई पिलाती तो कभी उसे काढ़ा बनाकर पिलाती, मगर बुखार की वजह से वो बहुत चिड़चिड़ी हो गई थी, वरना तो मेरी बात मान लेती थी, लेकिन आज तो जैसे तंगी किए जा रही थी। मैं बिल्कुल थक चुकी थी। जैसे ही अरबी आया तो मैं न जाने की इजाज़त मांगी तो वो मुझसे कहने लगा कि ये बात तो सही नहीं लग रही, लेकिन मैं भी मजबूर हूँ। अगर आप आज की रात मेरी बेटी के साथ रह ले तो आपका मुझ पे बहुत ही बड़ा एहसान होगा। मैंने कहा कि मैं कैसे रह सकती हूँ, मेरा पति नौ बजे वापस आ जाता है और मुझे खाना मांगता है। यह सुनकर मैंने देखा कि अरबी के चेहरे पे अजीब से अंदाज आ गए थे। कहने लगा आप क्या शादीशुदा हैं? मैंने कहा हाँ। मेरा जवाब सुनकर अरबी का चेहरा गुस्सा आ गया था। फिर एकदम से ही उसने बात बदल दी और कहने लगा कि आप अपने पति से कह दें कि एक रात के लिए आपको यहीं रहने दे, क्योंकि मेरी बच्ची आपसे बहुत ज़्यादा लगाव कर चुकी है। रात भर मैं कैसे इसे संभाल सकता हूँ, फिर आप इसकी दवा के बारे में अच्छी तरह से जानती हैं। मैंने कहा कि ठीक है, मैं अपने पति से पूछ लेती हूँ। मैंने मोबाइल निकाला और अपने पति से कहा तो वो कहने लगा कि ठीक है, आज की रात यहीं रुक जाओ, मैं खाने पीने का खुद इंतजाम कर लूँगा। रात भर मैं इस बच्ची को संभालती रहूँ और अगले दिन बच्ची की तबीयत काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी थी। फिर मैं जब वापस आने लगी तो अरबी ने मुझे पाँच हज़ार रियाल पकड़ाना चाहा। मैंने कहा कि आप क्यों दे रहे हो? ये कहने लगे आप मेरी बेटी को बहुत मुश्किल से वक्त संभाला है और इस पर आपका हक बनता है, इसीलिए इसको मना मत कीजिएगा प्लीज़। मैंने कहा कि आप मेरी ममता को पैसों से क्यों तोल रहे हैं? माना कि मेरी सगी औलाद नहीं है, लेकिन मैंने हमेशा इस बच्ची को बेटी की तरह समझा है, इसीलिए आप अपने पैसे अपने पास रखें, मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है। यह कहकर मैंने अपना पर्स पकड़ा और मैं घर से बाहर निकल गई। मेरी शादी को भी चार साल गुजर गए थे, लेकिन मेरे कोई औलाद नहीं हुई थी। कई बार डॉक्टर के चेकअप करवाया, मगर शायद किस्मत में औलाद नहीं थी। कोई पीर फ़कीर के पास जाने की राय देता तो कोई हकीम का बताता, मगर मेरा उन सब चीज़ों पे भरोसा न था। रब से दुआ करती कि एक न एक दिन रब मेरी गोद ज़रूर हरी करेगा। उन्हीं दिनों मेरे पति सऊदी के लिए वीज़ा लगवाने की कोशिश में लगे हुए थे, इसीलिए मैंने डॉक्टर के चक्कर काटने से बेहतर समझा मैं रब के घर जाकर मन्नत मांगूं और रब मेरी मुराद पूरी करेगा। इसके बाद सऊदी आ गई। तीन साल से मेरा पति काम कर रहा था, लेकिन हालात जैसे तैसे ही थे। लेकिन मेरे दिल में ख्वाहिश थी कि रब मुझे अब औलाद से दे। इसीलिए जब बच्ची को संभालने की जिम्मेदारी मुझे मिली थी तो मैंने ये नहीं समझा कि मैं नौकरी कर रही हूँ या वो बच्ची मेरे लिए बोझ है। मैंने अपनी सारी ममता उस पर लुटा दी थी और दिल से अपनी सारी ममता इस पे न्यौछावर कर दी थी और बहुत प्यार से इसको संभालती थी। अगले दिन जब मैं काम पे आई तो मैंने देखा अरबी परेशान बैठा था। मालूम करने पे पता चला कि इसकी खाना बनाने वाली जो अरबी के घर खाना बनाती थी वह काम छोड़कर जा चुकी है। इसी बात को लेकर अरबी निढाल हुआ बैठा था कि फौरन घर में किचन संभालने के लिए नौकरानी किधर से लाएगा। मैं सुनकर खामोश हो गई क्योंकि मैं अरबी के घर और किसी काम की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहती थी। अब अरबी मेरी तरफ अजीब नज़रों से देख रहा था। मैं जानती थी कि वो क्या चाहता है, लेकिन मेरा अपना भी घर था, अपना पति था। मैं घर संभालती या फिर इसके सारे घर की जिम्मेदारियां लेती, मेरे लिए बहुत मुश्किल था। खैर, मैंने किचन में जाकर फ्रिज से अंडे और ब्रेड निकाले और उस अरबी और उसकी बेटी को बनाकर दे दिए थे। अरबी का चेहरा खुशी से देखने के लायक था। मैंने दिन भर अपना काम किया और शाम को घर वापस आ गई। फिर मैं नहीं चाहती कि क्या हुआ और क्या नहीं, लेकिन शाम को मुझे अरबी का फ़ोन आया। वो मुझसे कहने लगा कि फ़ौरन से घर पहुंच जाओ, मुझे आपसे बहुत ज़रूरी काम है। मैंने कहा, अरबी इस वक्त तो रात के आठ बज रहे हैं। कहने लगा कि मुझे आपसे बहुत ज़रूरी काम है, आपका आना बहुत ज़रूरी है, आप फ़ौरन से मेरे पास आए। मैंने अपने पति को बताया तो कहने लगी कि ये नौकरी छोड़ दो, दो बजने को क्या चाहता है। मैं अरबी के घर जाना चाहती थी, मगर मेरे पति का रवैया पहले कई दिनों से बदला हुआ था। हालांकि उसने मेरे साथ कोई बात न की थी, लेकिन शायद अंदर ही अंदर इसके दिल में शक का बीज जन्म ले रहा था। मैंने कहा कि हो सकता है इसकी बेटी का फिर से तबीयत खराब हो गया हो गया हो, मगर मेरा पति ना माना। मैंने दोबारा से अरबी को फ़ोन किया और उसे साफ बता दिया कि मेरा पति मुझे आने की इजाज़त नहीं दे रहा है, आपको जो भी काम है आखिर आपके पास चौकीदार भी तो है, जो काम है आप उससे करवा ले। तो कहने लगा, चौकीदार आज छुट्टी पे है, वरना मैं खुद चलकर आपके घर आ जाता और आपके पति से भी मिल लेता। मैंने कहा, देखिए मालिक, मैं आपकी नौकरी की वजह से अपना घर बर्बाद नहीं कर सकती। इससे पहले कि और कुछ कहता मैंने फ़ोन काट दिया। मैंने पति को खाना दिया और हम लोग सोने के लिए लेट गए। लेकिन मेरे दिल में बार बार एक ही सवाल पैदा हो रहा था, आखिर ऐसा कौन सा काम था जो अरबी मालिक रात के वक्त मुझे बुला रहे थे? मैंने अरबी पे शक भी नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो अंधे थे और वैसे भी उसने आज तक मुझे कोई गलत बात नहीं की थी। सोने की कोशिश करती तो बार बार उसकी बेटी का चेहरा आंखों के सामने आने लगता कि कहीं बेटी को कुछ ना कुछ हो न गया हो। मैं जानना चाहती थी कि मगर मेरे पति की डर की वजह से मैं खामोशी से लेट गई, लेकिन बार बार एक ही बात सता रही थी कि कहीं अरबी मुझे इस नौकरी से न निकाल दे। अच्छी भली रकम मिल रही थी जिससे हम हमारे घर के हालात बहुत अच्छे हो गए थे। मुझे इस वक्त अपने पति पे बहुत गुस्सा आ रहा था जिसको किसी बात का ख्याल ही न था और वे सुकून से नींद की वादियों में खर्राटे ले रहा था। सारी रात मेरी तबीयत घबराती रही, मैं इधर से उधर टहलती रही, न जाने किस वक्त मेरी आंख लग गई। सुबह पति ने उठाया तो मैंने कहा कि वो किचन में जाकर खुद ही नाश्ता बना ले क्योंकि रात जागने की वजह से मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही थी। बारह बजे के करीब मैं सोकर उठी, पति का काम पे जा चुके थे। मैं तैयार हुई और नाश्ता करके अरबी के घर की तरफ चल पड़ी, लेकिन वहां पहुंचते ही मेरे होश उड़ गए। अरबी के घर के बाहर काफ़ी सारे लोग जमा थे। मैंने जल्दी से पति को फ़ोन करके बुला लिया, अरबी को घर पे आने को कहा। थोड़ी देर बाद मेरा पति वहां पे पहुंच गया। अरबी के घर के बाहर काफ़ी पुलिस मौजूद थी। मैं घर के अंदर गई तो सब नौकर दहाड़े मार मार कर रो रहे थे। मालूम करने पे पता चला कि अरबी रात को घर पे अकेला था और उसकी बेटी की तबीयत बहुत ख़राब थी। वो बार बार मुझसे मिलने को कह रहा था, शायद इसीलिए अरबी मुझे बार बार फ़ोन कर रहा था। लेकिन होनी को कौन टाल सकता है। अरबी अपनी बेटी के खातिर खुद ही घर से निकला जा रहा था। वो मुझे बुलाने के लिए मेरे घर पे आ रहा था। मेरे और अरबी के घर का फासला कोई बहुत दूर न था, बस बीच में एक रोड था। बेचारा अरबी अपनी लाठी के सहारे सड़क क्रॉस करने लगा। एक तेज रफ्तार गाड़ी ने इसे कुचल दिया था। मैं अरबी की बच्ची को गले लगाए चोरों कतार की तरफ मैंने कुछ दिन अरबी के घर पे रहने दिया। फिर मैंने फैसला किया। मुझे अब समझ में नहीं आ रहा था कि इस बच्ची को छोड़कर कैसे जाऊं। कुछ दिन बाद एक वकील ने आकर बताया कि अरबी ने अपनी जायदाद का कुछ हिस्सा मेरे नाम कर दिया था। इसने मुझे एक खत भी दिया था जो कि कुछ दिन पहले ही अरबी ने इस वकील से लिखवाया था, जिसमें उसने मुझसे विनती की थी कि मेरी बच्ची को अकेला मत छोड़ना। वकील के बात से सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ रहे थे। मैं और मेरा पति हमेशा के लिए अरबी के घर में शिफ्ट हो गए थे। रब ने मुझे हालात की शक्ल में बहुत प्यारी सी बेटी दे दी थी। आज की कहानी आपको कैसी लगी, इस कहानी के बारे में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी को दबाकर ऑल पे कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।